अंक पुईलाओनो नौरक नो खुलूंग मां स्कांगिया फारो खुलूंखा जोतन ननननो मंच में हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री जी योगी आदेतिनाज जी हमारे तुरुपुरा के मुख्य मंत्री जी डॉक्टर मानिक शाहा जी हमारे चित्त महराज यहां में जो हमारे राज्य सरकार से कैबिनेट में जो मंत्री है सबका नाम नहीं लूँगा लेकिन सब हमारे ही है हमारे होदा ओक्रा है हमारे सामने में जो MLA's है डिग्रेटरीज है सबका नाम नहीं ले रहा हूँ बहुत लंबा हो जाएगा लेकिन सब को मेरा साधर प्रणाम, सब को मेरे तरफ से प्रणाम मैं जादा समय नहीं लूँगा लेकिन क्योंकि हमारे जो लोग यहां में उपस्ते थे आपको हमारे मुखी मंत्री जी का बात भी सुनना है मैं जादा समय नहीं लूँगा लेकिन मैं तृपुरा के बारे क्योंकि ये नैशनली टेलकास्ट भी हो रहा है मैं तृपुरा के बारे कुछ कहना चाहता हूँ तृपुरा एक ऐसा राज्य है जो स्वाधीन तृपुरा के नाम से जाना जाता था मुगल आये अंग्रेज आये लेकिन तृपुरा स्वाधी नहीं रहा ना मुगल ने हमें शिकस्त किया ना अंग्रेज हमें उनके वसल बना सके ऐसा क्यों हुआ इसके पीछे भी एक गहरा सोच है राजनीती सिर्फ दिखावे से नहीं होता है एक अंदर में भी एक मजबूती रहना चाहिए मुझसे पहले जो प्रवक्ता थे उन्होंने काफी कुछ कहा है आज तृपुरा का एक अलग कल्चर है आज से 500 साल पहले मेरे ही पर दादाओंने शूजा के लिए मस्जिद बनाया हमारे यहां में शंभूच आक्मा है मेरे ग्राणफादर ने बुद्ध मंदर बनाया और तृपुरा सुंदुरी का रक्षा भी हमने मरते दम तक हम सब ने किया यह तृपुरा का एक कल्चर है आज के दिन हमें ऐसा कुछ नहीं कहना चाहिए क्योंकि पडोस में बंगलादेश है आज अगर हम कुछ तालियों के लिए अगर हमने कुछ कह दिया तो हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हमारे जनजाती भाई हमारे हिंदू भाई बहन जो बंगलादेश में है आज यहां से कोई भी बयान अगर जाएगा तो उनको मुद्दा मिलता है हमारे माइनॉरिटी जो बंगलादेश में उनकी उपर अत्याचार करने के लिए तो जो भी कहना है, जो भी करना है, बोल के नहीं करना है, दिल के अंदर मजबूती रखना है मैंने देखा है, कि आज जो चित्तो महराज ने यहां में मंदिर का निर्मान किया है मैं चित्तो महराज को नमन करता हूँ, I respect you चित्तो महराजी मुखी मंत्री जी भी है यहां में हमारे तुरुपुरा के उनका भी सोच हमारे सोच से मिलता है और आपने मुझे एक दर्ख्वास भी की थी कि यहां में तुरुपुरा में एक अच्छा जमीन दिया जाए कि आप यहां में एक अच्छा सा English Medium School खोले मैं चाहता हूँ क्योंकि हमारे मुखी मंत्री जी भी यहां में है और इनका दिल बहुत बड़ा है हम लोग काउंसिल से राज्य सरकार से आपको English Medium School खोलने के लिए जगा देंगे और मैं अपने व्यक्तिकत तरफ से भी आपको साहता करूँगा कि एक अच्छा सा English Medium School आए जहां में हमारे जनजाती जो बच्चे हैं उनको भी एक अच्छा सा अफसर मिले कि वो जिन्दगी में आगे बढ़े यह मेरा दर्ख्वास्थ है और हम करेंगे आज के दिन मैंने देखा है कि हमारे ट्राइबल एरियाज में स्कूल की कमी है जो लोग इतना बयान देते हैं वो लोग स्कूल नहीं खोलते वो लोग हस्पताल नहीं खोलते और अगर हम अपने नेक्स जेनरेशन को अपने बच्चे को अपने माबाप को अच्छा सा चिकित्सा नहीं दे पाएंगे जंजाती एरियाज में स्कूल नहीं दे पाएंगे जहां से बच्चे का शिक्षा अच्छा हो तो उनको कल नौकरी मिले अगर हम यह सब नहीं दे पाएंगे तो हिंदू बोलकर हिंदू का दिखावा क्या करना अगर करना है तो कीजिए आज तक मैंने सुना है मैंने देखा नहीं है चित्तो महराज जी अगर स्कूल खोल रहे हैं तो यह मेरा धर्म बनता है मेरा कर्तव यह बनता है मेरा दायत तो बनता कि मैं उनको हेल्प करूँ बयान से नहीं होगा करना होगा यहां में मैंने दो तीन चीज और देखा है तुरुपुरा का एक जो कल्चर है हम कि आप मात्रुप्रसुंदुरी को देख लीजे हमारा खार्ची होता है केर होता है बुईसू होता है संग्रुमा होता है हम लोग सब एक संग मिल जूल कर बैट कर खाते हैं कि मैंने यह कि दूसरे जगे में नहीं देखा है कि लेकिन आज भी मैं देखता हूँ जब हमारे घर में राजबाडी में जब पूजा होता है तो फकीर बाबा आकर नमाज भी पढ़के जाता है सुरक्षा करता है मंदिर और मूर्तियों का यह हमारा कल्चर है आज हमारे चोदो देखता जो हमारा चोदो देखता है वहां में हमारे पुजारियों को आज भी ठीक से हम पैसा नहीं दे पाते हैं स्टेट गवर्मेंट इनको चलाता है लेकिन हमको भी सोचना चाहिए कि हम अपने लोगों के लिए क्या कर रहे हैं हम दूसरे के बारे बात कर रहे हैं लेकिन अपने लोगों के बारे क्या कर रहे हैं शक्ति अंदर से आता है औजार से नहीं आता है शक्ति और यही बात मैंने हमारे उग्रबंदी को कहा औजार से शक्ति आप दिखा सकते हैं लेकिन असली शक्ति अंदर से आता है और वो शक्ति होता है आप विचार करें, आप सोचें कि अगर देश को आगे बढ़ाना है राज्य को आगे बढ़ाना है तो हिंसा से कुछ नहीं होगा देश को अगर आगे बढ़ाना है शिक्षा से कुछ मिलेगा शिकित्सा से मिलेगा विवस्ता को बदलना पड़ेगा और अगर विवस्ता को बदलना है तो सबसे पहले हमको अपने अंदर जाक के देखना पड़ेगा कि हम में क्या कमिया है आज हमारे अंदर लालच है आज हम कमजोर क्यूं हुए है लालच के लिए इगो के लिए जलन है और अगर हम अपने गरीब भाई बेहन जो गाउं में रहते हैं उनके बारे सोच नहीं सकते है तो ये पद, ये पोस्ट, ये सिंखासन पूरा जिंदगी नहीं रहता है ये मैं जानता हूँ मैंने देखा है तो हमारा दायत्त कर्तव ये बनता है कि हम अपने लोगों के बारे चिंता करे उनके लिए हम उनका भवश्य अच्छा बनाए यहां में हमारे मंत्री है सब लोग बेटे है मैं जानता हूँ कि मुक्य मंत्री के साथ आप लोग काम कर रहे हैं लेकिन काम को हमको आगे और बढ़ाना है और मैं आशा करता हूँ कि आप हमारे मुक्य मंत्री का हाथ को और मजबूत करेंगे मैं करूँगा आपको भी करना होगा क्योंकि हमें अगर राज्य को आगे बढ़ाना है अगर राज्य को आगे बढ़ाना है और सबका साथ सबका विकास अगरतला से भी बहार होना चाहिए और मैंने देखा है कि हमारे उत्रब्रदेश के मुक्हिमंदी जी आए है मैंने उनसे कहा कि मुझे समय दीजिए मेरे माता जी जो राजमाता है वो आप से मिलना चाहते हैं त्रिपुरा में भी अपना बनारस में त्रिपुरा घात है यह ति तिपुरा का अंडलर ताज समय वनारस हिनुवियर्सटी में योगदान दिया हम लकिमबूर खेरी से आते हैं मेरी माँ वहां में भी मंदर है वो भी हम चाहते हैं कि आप देखभाल कीजिए क्योंकि मंदर का अगर कोई देखभाल नहीं करेगा तो मूर्तिक रखकर मंदर का चलाना क्या मतलब बनता है मैं चाहता हूँ कि आप उनका जिम्मवारी ले आज बंगलादेश में भी हमारे बहुत मंदर हैं आज उनका देखभाल कोई नहीं कर रहा है मुझे चिंता वहां का भी है हमारे जो अलपसंक्यक हैं वहां में उनके बारे भी हमें चिंता है और हमें आने वाले दिन में सोच कर समझ कर कुछ कदम लेना चाहिए जिसमें हमारे अलपसंक्यक हिंदू बंगाली हो ट्राइबल हो चाक्मा हो बुदिस हो Christians हो उनका भी सुरक्षा मिलना चाहिए बंग्लादेश में the idea of India is created with sabka saath sabka wishwas the idea of India is that of a culture of a civilization a civilization cannot be equated with your diet यहां में हम हमारे पुजारी लोग पाठा मंग्सों घाते हैं मच्छी घाते हैं कहीं और में कुछ और होता है हर हिंदू धर्म में भी बहुत अलग-अलग cultures है हम लोग माकाली का पूजा करते हैं मैं जब साउत इंडिया में जाता हूँ वहां में कुछ और है हिंदू धर्म को आप एक नजरिय से नहीं देख सकते हैं अलग-अलग नजरिय से देखना पड़ता है इसके लिए तो इतने देवता है जब मैं नेपाल जाता हूँ वहां में अलग रगम का एक आयूजन होता है तो हमें अपना धर्म को समझना चाहिए उसके बाद हमें समझाना चाहिए हमेशा क्या होता है मैंने देखा है विनाशकाल, विप्रीग, बुद्धी हम खुद तो नहीं समझ पाए लेकिन दूसरे को समझने के लिए हम रास्ता दिखाते हैं मैं अनुरोथ करता हूँ हमारे चित्त महराज को कि मंदिर में आप सब का स्वागत कीजिए जब मंदिर में हम आएंगे जब हम मंदिर को देखेंगे जब भोग सब को मिलेगा तभी ईश्वर का आशिरवाद हमारे उपर आएगा ये परंपरा है त्रिपुरा का यहां में जाती जन जाती हम सब को हम सब ईश्वर का प्रात्ना भी करते हैं और हम सब को शांती का मतलब भी समझना चाहिए आखिर में मैं सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ आप लोग जिनोंने और गनाइजिंग कमिटी से आपने मुझे यहां में निमंतरन दिया आपने इतना आदर दिया मैं सब को धन्यवाद कहना चाहता हूँ I love you आपने इतना प्यार मुझे जो दिया है मैं इस मंच में बैठा हूँ यह आपका प्यार है यह सत्ता का पावर नहीं है यह आपका प्यार है आप लोगों को बहुत लोग भूल जाते हैं बुबागर आपको नहीं भूलेगा हमेशा आपको आधर करेगा आप लोगों के लिए ही यह आप लोगों के लिए ही हम लोग यहां में है हम अपना जड़ को पहचानते हैं we know our roots we know our culture and we will preserve and protect our culture but we will not destroy other people's lives यह मेरे माँ बाप में मुझे समझाया मेरे माँ ने समझाया मेरे पिताजी ने समझाया कि धरम को सुरक्षा करो लेकिन किसी के उपर आकरमन मत करो आपका ताकत आपका शक्ती अंदर से मिलेगा औजार से नहीं मिलेगा यही मैं कहकर सबको बलाई बलाई नो हम्भाई कुलूंका I love you and God bless everyone बलाई नो हम्भाई Thank you